ये देखिए कितना क्रिस्पी और कितना करा रहा है हलो एब्रिवान वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपके साथ मेदू बड़ा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिससे हम व्रत में खा सकते हैं और ये बहुत ही सादा टेस्टी क्रिस्पी है आप इसे किसी भी अपनी मन पसंद चटनी के साथ खा सकते हैं और इसे बनाना बहुत असान है तो आएए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं इसके लिए हमने एक कप सामक चावल लिए हैं ये इस तरह की शोटे-शोटे दाने होते हैं इसे वरत के चावल या फिर बर्न यर्ड में रिट भी बोलते हैं अब हम इने पीस लेंगे इसे ग्राइंडर जार में डालेंगे और इने हमें बिल्कुल पाउडर नहीं करना है हमें इसे दरदरा पाउडर बनाना है आप ध्यान रखें और ये देखिए हमने इसे पीस लिया है और अगर आप इसे फिंगर्स के बीच रखे इस तरह से करेंगे तो आपको ये दरदरा फिल होगा हमें विल्कुल ऐसा ही तयार करना है अब हम एक कड़ाई में डेड़ कप पानी डालेंगे हमने एक कप सामक चावल लिये है तो हमने डेड़ कप पानी लेंगे आप ये जो नाप है अगर आपके पास मैजरिंग कप्स ना हो तो कोई बात ने आपका टोरी या छोटी से गिलासी किसी से भी आप इसे नाप सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चमच सेंधा नमक साथ ही डालेंगे दो हरी मेश बारी कटी हुई आप चाहें तो हरी मेश कम भी कर सकते हैं आपने टेस्स के कॉलिंग अब हम इसमें डालेंगे एक छोटे चमच अदरक का पेस्ट आप चाहें तो अदरक कटी हुई यूज कर सकते हैं या फिर अगर आप अद्रक्वरत में नहीं खाते हैं तो आप इसे skip कर सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे 2 पिंच काली मिर्ष पाउडर साथी एक चमश तेल डालेंगे हम इसमें अब ये पानी उबलने लग गया है तो अब हम इसमें जो हमने सामक चावल पीसे थी वो डालेंगे थोड़े-थोड़े करके और साथ हम इस तरह से इसे चलाते रहेंगे ताकि इसमें लाम्स भी ना बने और ये बिल्कुल एक समान पक जाए ये देखिए हम एक हाथ से डालते रहेंगे और दूसरे हाथ से इसको हिलाते रहेंगे और जो गैस का फ्लेम है वो इस समय हमने बिल्कुल लो किया हुआ है हम इसे लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि जो सामक चावल का आटा है वो जो पानी बहुत जल्दी एब्जॉब कर लेगा और ये बहुत जल्दी आप देखेंगे कि बिल्कुल आटे जैसा त्यार हो जाएगा एक डो त्यार हो जाएगा हमारा हमें इसे वस लगाता चलाते रहना है लो फ्लेम पर जब तक कि इसका सारा पानी एब्जॉब नहीं हो जाता या बिल्कुल ये दो जैसा आपको नहीं लगने लग जाता और ये देखी हमारा डो बिल्कुल तैयार हो चुका है इसका अब हम यहां गयस का फ्लेम आफ कर देंगे और इसको ढग देंगे और तब तक हम बाकी की तयारी कर लेंगे हमे एक बड़तन ले लेंगे अब हम लेंगे एक medium साइस का आलू जिसे हमने पहली उबालका फ्रिज में रखा हुवा था अब हम इसे grate कर लेंगे या कद्दूकस कर लेंगे इस तरह से और ये हमारा सामक चावल का जो आटा था वो थोड़ा सा आप पिल्कुल गुन-गुना है हलका गरम है तो अब हम इसे आलू के मिक्स्चर में डाल देंगे और साथ ही हम इसमें डालेंगे 3-4 बड़े चमच हरा धनिया बारी कटा हुआ हरा धनिया इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक क्योंकि हमने नमक जो पहले है वो चावल के हिसाफ से डाला था अब हमने इसमें आलू भी आड़ किये हैं तो हम नमक आप चाहें तो लाल मिर्च भी आड़ कर सकते हैं और यहाँ पर आप इसमें थोड़ा सा निंबू भी डाल सकते हैं अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल एक dough जैसा तयार कर लेंगे और यह dough बिल्कुल तयार हो चुका है अगर आपको ये डो थोड़ा पतला लगे तो आप इसमें सिंगाडे का आटा भी डाल सकते हैं या कोई भी ओर आटा, कुट्टू का आटा या पिसामक चावल का आटा पर ये मेरा डो बिल्कुल सही सेट हुए तो मैं इसमें कोई भी आटा नहीं मिला रही हूं इस समय शेप ले लेगा और इसी तरह से हम सारे मेदुवड़ा तयार कर लेंगे मेदुवड़ा तयार है और हमने ओयल को पहले ही अच्छे से गरम कर लिया है अब हम इसमें एक एक करके मेदुवड़ा डालेंगे और डालते ही हम इनको बिल्कुल भी नहीं छेडेंगे या बिल्कुल भी कलची से या पॉनी से नहीं हिलाएंगे जब ये नीचे से अच्छे से थोड़ा सिक जाएंगे तक्रीबन एक मिनट यकुछ सेकेंडस के लिए तब हम इसको चलाएंगे हमने gas का flame medium किया हुआ है ताकि ये अच्छे से अंदर तक सीख जाएं और ये देखे इस तरह से हम इसे पलटते हुए दोनों साइट से golden कलर आने तक fry कर लेंगे और ये देखे इनके उपर बहुत अच्छा सा कलर आ चुका है तो अब हम इने tissue paper पर निकाल लेंगे और हमारे सारे मेदूबड़ा बन करके तयार है दिखने में कितने बढ़या लग रहे हैं और अगर आपको तोड़के दिखा रही हूँ अंदर से इनका texture देख सकते हैं और ये उपर से बहुत ही जादा क्रिस्पी है और आप इसे दनिया पुदीना की चटनी और साथी एमली और खजूर की चाटनी के साथ अगर गर्मा गरम सर्व करेंगे तो ये बहुत ही जादा बढ़या लगेंगे तो आप इससे पी को अपने घर में जरूर ट्राइ करें और अपने अनुफ़ा में साथ जरूर शियर करें और अगर रेशिपी अची लगी हो तो हमारे चानल को लाइक, सब्सक्राइब और शियर जरूर कीजिए और साथ ही लगे बैल आइकन पर जरूर प्रेस कर दें ताकि आप हमारा कोई भी नया वीडियो मिस ना करें